नमेश कर दोस्तों, मैं गतम सिंग को खुल क्लासेस में आप सबीका स्वागत करते हूं, आपके लिए ले करा हैं papers 12 exercise 7.1 पहला question है, पहला के पहला number, देखिए, पहला question है आपका sin2x तो sin2x जो है कह रहा है कि प्रती अवकलोज समा कलोन ने रिक्षड़ विधी दोवरा आपको बताना है sin2x का आपको ये बताना है कि sin2x जो है ये किसका प्रती अवकलोज है sin2x का प्रती अवकलोज ये बताना है आपको देखिए हम लिख सकते हैं dy dy dx cos 2x cos 2x तो cos 2x जो है क्या है ये cos 2x जो है हमारा माइनस हो जाएगा अब 2 हो जाएगा 2 यहाँ पे है और यहाँ परफोका हो जाएगा sin 2x इसका अमठी फर्सेशन निकाल देते हमारा हो गया माइनस 2 sin 2x ठीक है अब यहाँ पर दियान देजिए अब आपका क्या है तो sin 2x है sin 2x यहाँ पर जो हमारा 2 है गुणा में है तो गुणा में है तो इधर आएगा तो बटा में हो जाएगा तो इसको हम लिख सकते हैं ऐसे देखिए माइनस एक बटा दू आद दी बाई dx cos 2x cos 2x होगे हमारा यह अब यहाँ पर दियान दीजिए हम इसको लिख सकते हैं sin 2x बराबर माइनस इधर लेक के चला जाएगे तो हो जाएगा dy dx ब्राइकेट में लिखेंगे माइनस एक बटा दू और यहाँ हमारा हो जाएगा cos 2x cos 2x इतना होगे हमारा तो हम लिख सकते हैं अतो सब में आपको इसे लिखना होगा अतो sin 2x का प्रती और कोलज प्रती और कोलज जो है हमारा क्या हो जाएगा इसका माइनस एक बटा दू और cos 2x cos 2x तो यह आपका हो जाएगा answer इस तरह से एक नमर आपका question यह हो गया इसी तरह से देखिए दो नमबर दो नमर कैसा वाल है cos 3x है cos 3x है तो हम क्या लिखेंगे यहाँ पर लिखेंगे d by dx किसका हो जाएगा यह तो sin 3x लिखेंगे यहाँ पर sin 3x तो इसका differentiation करेंगे तो क्या आएगा जी इसका differentiation हम करेंगे तो आज आएगा 3 cos 3x 3 cos 3x तो 3 को जो है हम यहाँ पर cos 3 बराबर क्या लिख सकते हैं cos 3x बराबर लिख सकते हैं एक बटा 3 इधर आजाएगा डी बाई डी एक्स और यहां पर क्या हो जाएगा हमारा साइन 3 एक्स गुड़ा में तो बटा में आ गया अब इसी चीज़ को हम ऐसे लिख सकते हैं lemfstyby dx और यहाँ पर लिखेंगे 1प्टा 3 और यहाँ पर हम लिखेंगे 3x इसके क्या आगया हमारा अब हम क्या लिख सकते हैं लिख सकते हैं और तो cos 3x का प्रति और kan Aus 1बटा 3 और sign 3x यह हमारा anusar हो जाएगा अब देखिए question no.3 question no.3 देखिए क्या है question no.3 है e के power 2x e के power 2x e के power 2x है इसको क्यों आइसी करेंगे लिखेंगे यहाँ पे देखें किसका है तो d by dx e के power 2x e के power 2x तो इसके क्या हो जाएगा हमारा differentiation 2 e के power 2x ठीक है यह हो जाएगा फिर इसी तरह सहाँ e के power 2x लेंगे e के power 2x तो हो जाएगा एक बटा दू दी बाई dx e के power 2x ठीक है अब इसको आप लिख सकते हैं dy dx एक बटा दू e के power 2x अब इस तरह से हमारा answer क्या हो जाएगा इसका इसका answer हो जाएगा हमारा एक बटा दू i के power 2x यह आपका answer हो जाएगा ठीक है इस तरह से आपको जो है बनना है देखिए चार नमबर चार नमबर कैसा वाल है आपका चार नमबर सावाल है a x plus b के whole square ऐसे है तो आप इसको ऐसे ही लिखेंगे d y d x a x अब plus b plus b के square बुराबर तो हो जाएगा आपका ये 2 है तो हो जाएगा 3 a a x plus b के square ठीक है ये हमरा हो जाएगा इतना अब हम इसी चीज को लिख सकते हैं ऐसे a a x plus b के square बुराबर इतना बुराबर ये बटा में आजाएगा बटा में आजाएगा तो हो जाएगा एक बटा 3 a dy d x a x plus b के square अब हम इसी चीज को लिख सकते हैं ऐसे d by d x 1 by 3 a 1 by 3 a और a x a x plus b के square ठीक है इतना हो जाएगा इस तरह से हमारा एंसर क्या हो जाएगा हमारा एंसर हो जाएगा एक बटा 3 a a x plus b के square ठीक है ये हमारा हो गया अब देखिए पाच नमबर कोश्चन पाच नमबर कोश्चन पर ध्यान देजिए अब आपको यहाँ से जो है डिफर्सेशन निकलना है sin 2 x minus 4 e के power 3 x तो यहाँ से जो आपको integration गयाद करना है तो type change हो गये यहाँ से यहाँ से जो आपका कोश्चन है हम आपको अगले वीडियो में बताएंगे सबसे जरूरी है आपको अब यहाँ से formula याद रखना होगा formula यहाँ आप सब याद रखते हैं तो आप आसानी से जो है बना सकते हैं तो इस वीडियो में आपको हम formula ही बता देते हैं और उसके बाद जो है आप शुरू करेंगे अगले विडियो में इससे आगे के क्वेशन बनाने के लिए ठीक है तो चलिए फर्मूला हम सुरू करते हैं जैसे देखिए पहला फर्मूला आपका होता है इसमें एक्स के पावर एन डी एक्स इसका फर्मूला होता है एक्स के पावर एन पॉलस वन अबाटा एन पॉलस वन एक्जाम्पल में समल लिए जैसे एक्स के पावर फाइब रहेगा डी एक्स आपको निकालना है तो हो जाएगा एक्स के पावर फाइब पॉलस वन अबाटा फाइ इसी परकार से और फर्मूला है, इसमें जिसे साइन एक्स का कॉस एक्स होगा, कॉस एक का माइना साइन एक्स होगा, ठीक है, टोटल अधी आप याद कर लेते हैं फर्मूला, तो आपको पांच नंबर से सवाल जो है समझ में आने लगेगा.